हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी वृश्चिक राशि या वृश्चिक लग्न है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके जीवन में बहुत बड़ा कुछ होने वाला है। क्या होगा, कैसे होगा, ये हम जानेंगे। और ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे है। और आपने इससे पहले बहुत सारी वीडियो देखी होगी कि जिसमें बताया जाता है कि आपकी किस्मत अब बदलने वाली है, आपके लाइफ में कुछ बड़े बदलाव होने वाले हैं। बहुत कुछ देखने को मिलता है वीडियो में, सुनने को मिलता है, परंतु रिजल्ट आपको ऐसा नहीं मिलता जैसा वीडियो में बताया जाता है वैसा रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ये भी हम जानेंगे ऐसा क्यों होता है। साथ में आप इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि आपके जीवन में जो समस्याएं आती हैं वो क्यों आती हैं, कैसे आती हैं। और इस वीडियो में आप जो सुनने वाले हैं, और मैंने जैसे पहले कहा कि आपके लाइफ में कुछ अब बड़ा होने वाला है, आपका गोल्डन टाइम चालू होने वाला है, तो वो कैसे होगा और उसका पूरा फल आपको कैसे मिलेगा, ये सब हम विस्तार से जानेंगे। <clears throat> तो आइए जानते हैं। तो आपने ये वीडियो तो देखा ही होगा, पहले से चैनल में है कि राहु और केतु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है 30 अक्टूबर 2023 को। ये तो होने ही वाला है, परंतु और ऐसा क्या होगा जिसकी वजह से आपके लाइफ में कुछ बड़ा होगा, आइए जानते हैं। तो देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन मेष राशि में हुआ था और वो मेष राशि में अभी भी गोचर कर रहे हैं। तो देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में गोचर करते हुए आपके षष्ठम भाव में गोचर कर रहे हैं। देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति का षष्ठम भाव में गोचर करना ये बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि ये षष्ठम भाव में देवगुरु बृहस्पति, ये षष्ठम भाव अच्छा नहीं माना जाता है। परंतु यहाँ एक सबसे बड़ी समस्या थी राहु, क्योंकि राहु और गुरु एक साथ बैठे थे और इससे चांडाल योग का निर्माण हुआ था। और ये चांडाल योग 30 अक्टूबर 2023 तक रहेगा। उसके बाद जैसे ही राहु ये परिवर्तन 30 अक्टूबर को करेंगे वैसे ही ये दोष दूर हो जाएगा। तो सबसे बड़ी बात आपके लिए तो ये रहेगी कि ये चांडाल योग जो है ये समाप्त हो जाएगा। सबसे मेन पॉइंट आपको ये मिल गया पहला। तो अब हम जानते हैं क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जहां बैठे हैं वो भाव तो ठीक नहीं है, परंतु इनकी दृष्टि जहां भी पड़ती है वो अमृतमयी होती है। अब ये हाँ बात जरूर है कि यदि ये कहीं अच्छे स्थान में बैठे होते तो और भी बेहतर रिजल्ट देते, परंतु फिर भी देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि हमेशा लाभदायक ही होती है और जहां पर पड़ती है वहां लाभ देती है। तो यहाँ पर बैठ के और आपके दसम भाव में दृष्टि डाल रहे हैं। तो अभी तक देवगुरु बृहस्पति जो आपको देना चाहते थे वो नहीं दे पा रहे थे राहु की वजह से, परंतु अब 30 अक्टूबर के बाद और 2024 में मई तक ये रिजल्ट आपको देने वाले हैं। तो आपके कार्य क्षेत्र में जो समस्याएं आ रही थी, आप बहुत ज़्यादा अपने नौकरी को लेके, अपने करियर को लेके परेशान थे। कई लोगों की इस समय तो नौकरी छूट गई और जो लोग जॉब के लिए सर्च कर रहे थे, इंटरव्यू दे रहे थे, वो सफल नहीं हो पा रहे थे। तो अब नौकरी पेशा लोगों को अपने जॉब में अच्छी स्थिति देखने को मिलेगी, अर्थात आपके जॉब में जो समस्याएं आ रही थी वो दूर होंगी और आपके सैलरी में भी इंक्रीमेंट होने की संभावना बन जाएगी। और साथ में पिता के साथ मतभेद भी स्थिति बनी हुई थी जो, वो भी अब दूर होगी। कई लोगों को सरकारी क्षेत्र से भी समस्याएं आ रही थी। यदि सरकार से जुड़ा कोई काम था आपका, सरकारी काम, वहां पर भी समस्याएं जो आ रही थी अब वो भी दूर होंगी और सफलता आपको मिलेगी। जो लोग जॉब के लिए इंटरव्यू दे दे के थक गए थे, अब उनको जॉब मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। साथ में देखा जाए तो आपका आत्मविश्वास भी अब मजबूत होने वाला है। और देवगुरु बृहस्पति अब व्यय भाव में भी दृष्टि डाल रहे हैं, तो यहाँ पर जो अधिक खर्च की स्थिति बनी हुई थी, आप प्रयत्न तो करते थे कि बचत कर सकें, पर इन पिछले कुछ समय से, कुछ महीनों से बचत नहीं हो पा रही थी। लगभग दो साल से बचत आप करना चाहते थे, पर बेफजूल के खर्चे, अनेक तरह की बीमारियां, कई लोगों को कोर्ट कचहरी के चक्कर काटने पड़े उसकी वजह से, कई लोगों को नींद ना आना, मानसिक टेंशन होना, ऐसी कई तरह की समस्याएं आई जिसकी वजह से ये समस्याएं बहुत ज़्यादा लोग परेशान थे, परंतु अब ये दूर होने वाला, अब पैसे का बचत होना चालू हो जाएगा। साथ में जो कोर्ट कचहरी के चक्कर आप लगा रहे थे उसमें भी आपको विजय प्राप्त होगी। और जो लोग यात्रा करना चाहते थे, खासकर जो लोग विदेश यात्रा, लंबी यात्रा करना चाहते थे, उनको भी अड़चने आ रही थी, अब विदेश यात्रा भी आप कर सकेंगे और साथ में यात्रा में सफलताएं भी मिल सकेंगी। और जो लोगों का काम ऐसा था जो विदेश से जुड़ा हुआ था, चाहे व्यापारी हों, चाहे आप नौकरी जैसे ऐसी जगह में कर रहे हैं जहां काम विदेश से जुड़ा हुआ होता है, वहां पर भी यदि समस्याएं अड़चने आ रही थी, अब वो दूर होके आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। साथ में देवगुरु बृहस्पति आपके द्वितीय भाव में भी दृष्टि डाल रहे हैं, तो लोग पारिवारिक समस्याओं से परेशान थे। वाणी से ऐसी कुछ न कुछ बातें निकल जाती थी कि आप तो लोगों के हित के लिए कहते थे, परंतु लोग बुरा मान जाते थे, उससे विरोध हो जाता था। और पैतृक संपत्ति को लेके भी कई तरह की अड़चने आ रही थी, पैतृक संपत्ति ना मिलना, लड़ाई झगड़ा घर परिवार में होना, तो ये कई तरह की समस्याएं थी, अब इनसे छुटकारा मिलेगा। पारिवारिक जो समस्या थी उससे भी छुटकारा मिलेगा। वाणी में अब आपके मिठास आएगा और लोगों को प्रभावित भी आप कर पाएंगे। साथ में देखा जाए तो अस्थायी संपत्ति की भी वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। और देवगुरु बृहस्पति की राशि मीन राशि जो है वो आपके पंचम भाव में है, तो यहाँ का भी ये रिजल्ट देंगे। और संतान को लेके जो चिंताएं थी वो दूर होंगी, या जो लोग संतान की प्लानिंग कर रहे थे उनको संतान की प्राप्ति होने के योग बनेंगे। और साथ में विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा मौका रहेगा। विद्यार्थियों का मन अभी तक कहीं ना कहीं भटक रहा था, तो अब मन भटकेगा नहीं, मन पढ़ाई में लगेगा और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जो लोग एडमिशन लेना चाहते थे उनको अच्छी जगह में एडमिशन मिलने के रास्ते खुल जाएंगे। साथ में बैंक बैलेंस में भी आपके वृद्धि होने वाली है। तो देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति जो आपको देना चाहते थे, आपने जब देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन हुआ था और आपने सुना था कि आपको ये ये सब चीज़ें प्राप्त होंगी, पर वो अभी तक नहीं हो पा रही थी। तो ये जो आने वाले सात महीने हैं तो इसमें देवगुरु बृहस्पति जो आपको देना चाहते थे अब दे सकेंगे। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं, जो हमने स्टार्टिंग में बात की थी कि बहुत सारी आप वीडियो देखते हैं परंतु वैसा रिजल्ट नहीं मिलता। और जैसे अभी आपने इस वीडियो में सुना कि देवगुरु बृहस्पति आपको ऐसा ऐसा रिजल्ट देने वाले हैं, ऐसा आपको सब चीज़ें प्राप्त होने वाली हैं, परंतु वो मिलेगा नहीं मिलेगा ये कैसे आप समझ पाएंगे? ये समझने के लिए ये तो गोचर का प्रभाव था, उसके अनुसार हमने आपको बताया ये सब चीज़ें आपको प्राप्त होंगी देवगुरु बृहस्पति की वजह से। परंतु आप अपनी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति जरूर देखिए। यदि देवगुरु बृहस्पति बहुत अच्छी अवस्था में है, वो उच्च के हैं, शुभ ग्रहों से दृष्ट हैं, मित्र ग्रही हैं, अन्य तरह से यदि वो मजबूत अवस्था में हैं तो आपको ये सब रिजल्ट आपको देंगे और जो मैं बातें आपको बताया वो सब चीज़ें आपको प्राप्त होने वाली हैं। परंतु यदि वही देवगुरु बृहस्पति नीच के हो गए, कमजोर हो गए, पीड़ित हो गए, किसी न किसी तरह वो पीड़ित हो रहे हैं, तो फिर आपको ये रिजल्ट बहुत कम मात्रा में मिलेंगे, जिसकी वजह से लग सकता है कि आपने ये जो वीडियो में अभी सुना वो सब चीज़ें आपको प्राप्त नहीं हुई, या कोई भी वीडियो में आप सुनते हैं कोई भी ग्रह से संबंधित बातें कि ये सब चीज़ें प्राप्त होंगी, अच्छी घटनाएं हो या बुरी घटनाएं हो, कोई भी स्थिति हो, तो यदि ग्रह की स्थिति बदल रही है, जो गोचर में है सेम वैसा नहीं है, तो फिर उसका रिजल्ट सेम नहीं मिलता है।
यही कारण होता है कहीं ना कहीं कि आपको रिजल्ट नहीं मिल पाता है। आप वीडियो में सुनते हैं और फिर आपको लगता है कि आपको जो बताया गया वो सही नहीं, वो गलत है। होता सही है, परंतु आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति बदल जाने की वजह से रिजल्ट आपको नहीं मिलता। इसीलिए हमेशा कोई भी लास्ट निर्णय में जान लेने से पहले, जाने से पहले कोई भी निर्णय यदि आप लेना चाहते हैं तो एक बार अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाएं। और दिए हुए नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और विश्लेषण करवा सकते हैं। अब हम जान लेते हैं उपाय। तो उपाय की बात करें तो भगवान नारायण की आराधना और देवगुरु बृहस्पति की आराधना आपको करना है। भगवान विष्णु के मंत्रों का जप करना, भगवान विष्णु को तुलसी का अर्चन करना और केसर का तिलक लगाना। केसर ना उपलब्ध हो तो हल्दी का तिलक लगा सकते हैं। मंदिर जाइए, भगवान की सेवा करिए, मंदिर में बैठिए, साफ सफाई का करने का मौका मिले तो वहाँ साफ सफाई करिए, इससे देवगुरु बृहस्पति मजबूत होंगे। बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, माता पिता का, गुरुजनों का, पंडित जी का, आपके पुरोहित जो हैं उनका आशीर्वाद लीजिए। धर्म कर्म करते रहिए। पीली वस्तुओं का दान भी कर सकते हैं, गुरुवार का व्रत भी कर सकते हैं। तो यह सब करने से आपको ये जो मैंने पहले रिजल्ट बताया वो और भी ज़्यादा बेहतर ढंग से प्राप्त हो सकेंगे। प्रिय दर्शकों, इस चैनल में इसी तरह की वीडियो मिलती रहती है, तो जुड़े रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।